नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सुबह सुबह का खास कार्यक्रम में हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi, और आज एक नए सवेरे के साथ पुनः आप लोगों के समक्ष उपस्थित हो चुका हूं। ये कार्यक्रम आप लोगों को पूरी तरह से ऊर्जान्वित रखे, आप सकारात्मक रहें, शुभ सोचें, जीवन में ऊर्ध्वगामी बने, खूब आगे बढ़ें, यही हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। मार्गशीर्ष माह शुक्ल पक्ष, आज अष्टमी तिथि है, चंद्रमा kumb राशि में है, शततारका नक्षत्र शाम पाँच बज के आठ आठ, आठ बजे तक, पाँच बजकर आठ मिनट तक। इसके बाद पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र का आगमन होगा। योग रहेगा विष्टि, तदनुसार दिनांक 4 दिसंबर दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक रहता है। राहु काल में कोई भी नया और शुभ काम नहीं करना है। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक। गुलिक काल में जो चाहे कर सकते हैं, प्रत्येक कार्य आपके बनते चले जाते हैं। मतलब गुलिक काल शुभ समय और राहु काल अशुभ समय। मेष से लेकर मीन तक आइए जानते हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, आज पढ़ाई में कुछ अवरोध और व्यवधान आ सकते हैं। थोड़ी सी शिक्षा में अरुचि जगेगी, पढ़ाई करने का मन नहीं करेगा। शिक्षा में कुछ दिक्कतें अचानक से आ सकती हैं। आज कुछ व्यक्तिगत मसले उजागर हो सकते हैं, सावधान रहिएगा। व्यापार के मामले में दिन थोड़ा सा उलझन भरा रहेगा। कुछ लेन देन को लेकर के समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। अपने आप पर थोड़ा सा भरोसा रखिएगा और जितना हो सके स्वयं को साधने की कोशिश करिएगा। मेष राशि, प्राइवेट सेक्टर, समय शुभ आ रहा है, पूरी तरह से आप प्रमोट हो सकते हैं। आज शिक्षा में जो अवरोध थे वो प्राइवेट सेक्टर वाले आज आनंदित होकर के आगे लेके जाएंगे। दिन अच्छा बीतेगा, सकारात्मक रहेंगे। नई नौकरी की संभावनाएं बन सकती हैं। आज गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कतें आ रही हैं, वाहन से कुछ चोट आदि की संभावना है। आज प्रमोशन के मामले में कुछ अड़चन अचानक से आ सकती है।
दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पति पत्नी के बीच रिश्ता बहुत सुंदर रहेगा, बहुत सुलझ जाएगा। पति पत्नी एक दूसरे को समझने की प्रयास में सफलता प्राप्त करेंगे। लव लाइफ में आज शादी की चर्चा कर सकते हैं, पत, पत्नी बना सकते हैं या पति बना सकती हैं। लड़का लड़की देखने दिखाने का कार्यक्रम आज बहुत सकारात्मक रहेगा। स्वास्थ्य के मसले पर एड़ियों में समस्या रहेगी आज, सर्दी लग सकती है, सावधान रहें। दस वर्ष तक के बच्चे जो मेष राशि के हैं उनके माता पिता एक्स्ट्रा केयर करें, चोट चपेट की संभावना है। स्वास्थ्य के मामले पर आज गंभीर रहना है आपको, बस इतना ध्यान दीजिएगा। उपाय क्या करना चाहिए आज? किसी जरूरतमंद को दाल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज मेष वालों को ज्यादा किसी पर भरोसा नहीं करना है। लाल रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, आज आप पर दोस्ती में कुछ विवाद की स्थिति पैदा हो रही है जो पढ़ाई को प्रभावित कर देगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय अनुकूल रहेगा। व्यापार में भी उन्नति होगी, बिजनेस अच्छा चलेगा। वाहन ले सकते हैं प्राइवेट सेक्टर वाले, कहीं जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में तो आज झगड़ा हो सकता है, अधिकारियों के साथ तालमेल बिठाने की कोशिश करिएगा, कहीं ऐसा ना हो जाए जो आप पर बहुत बड़ा आरोप सिद्ध हो जाए। आपके साथ कोई अनहोनी हो सकती है। दाम्पत्य जीवन सुधारने की कोशिश करिएगा। आज लव लाइफ बहुत अच्छा रहेगा। डेट पे जा सकते हैं, कोई नया प्रपोजल मिल सकता है। आज स्वास्थ्य के मामले में सांस और स्किन की प्रॉब्लम आज दिखाई दे रही है। प्रयोग क्या करना है आज? वृषभ राशि 4 दिसंबर नमक एक चुटकी किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज वृषभ राशि वालों को किसी अजनबी पर भरोसा नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, चौंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, पढ़ाई में आज व्यवधान आ सकते हैं, शिक्षा में दोपहर तक कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। ट्रांसफर इधर उधर, आपका कार्य क्षेत्र मतलब जो जहाँ रहते हैं और जहाँ पढ़ते हैं आज एक परिवर्तन लेकर आएगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में कुछ बल्कि सकारात्मक ही होगा आपके साथ।
बिजनेस जबरदस्त है, व्यापारिक दृष्टिकोण से घाटे से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए प्रमोशन के चांसेस हैं आज। एचआर के साथ रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा, कोई विवाद से बाहर निकल आएंगे। मिथुन राशि, 4 दिसंबर गवर्नमेंट सेक्टर, वाहन सुख मिलेगा, नई जिम्मेदारी से नवाजे जा सकते हैं। आज धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेस भी रहेंगे। मिथुन राशि वालों के लिए आज दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां अचानक से पैदा हुई हैं, उन परेशानियों की वजह से दिक्कतें बढ़ी थी और वो दिक्कतें सर्वदा के लिए आपको दूर कर देंगी। मिथुन राशि, आज कुछ आनाकानी करना भारी पड़ेगा, ये आपके लिए एक अलग तरह की छाप छोड़ेगा। उपाय के तौर पर आज हरी सब्जियां किसी जरूरतमंद को दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, वाहन उधार नहीं देना है। हरा रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ रहेगा। कर्क राशि, शिक्षा में आज उन्नति होगी, पढ़ाई में आज अवरोध दूर हो जाएंगे, शिक्षा में आज नई जगह एडमिशन हो सकता है, टीचर्स प्रसन्न रहेंगे, इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। आज बिजनेस थोड़ा सा प्रभावित होगा, लेन देन में फंस सकते हैं, उलझ सकते हैं, किसी तरह के कानूनी अड़चन में भी आज मजबूती के साथ फंसाए जा सकते हैं। कर्क राशि, 4 दिसंबर बुधवार, प्राइवेट सेक्टर प्रमोट हो जाएंगे, बॉस चेंज हो जाएगा, विदेश में नौकरी के अवसर खुलेंगे। आज गवर्नमेंट सेक्टर के लिए स्थिति थोड़ी सी दिक्कत वाली है, कुछ परेशानियां फंसती हुई दिखाई देती है। आज नौकरी पर आंच आएगी, नौकरी में कुछ बड़ी समस्या हो सकती है, ध्यान दीजिएगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा, यहाँ दिक्कत दूर हो जाएगी। पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है और आप पर कोई बहुत सकारात्मक कुछ आ सकता है प्रभाव। लव लाइफ पे कुछ स्थिति गड़बड़ हो सकती है। लव लाइफ हर प्रकार से बहुत पॉजिटिव रहेगा, हर प्रकार से। आज शादी की चर्चा, शादी की तारीख पड़ सकती है, लड़का लड़की देखने दिखाने का कार्यक्रम बना सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए बाकी चीजों के लिए स्वास्थ्य, आज माइग्रेन की समस्या हो सकती है, आज पेट की भी दिक्कत उलझाएगी।
कर्क राशि, क्या उपाय करना चाहिए? आज कर्क वालों को माँ दुर्गा का ध्यान करना है। क्या नहीं करना है आज? आज किसी दूसरे पर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। बैंगनी रंग शुभ है, महज सैंतालीस प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, ध्यान दीजिएगा। सिंह राशि, दिन अच्छा बीतेगा, पढ़ाई में खूब मन लगेगा, कहीं ग्रुप स्टडी पर जा सकते हैं, कुछ अवरोध दूर हो जाएंगे, सुखद जीवन का एहसास होगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में कोई समस्या नहीं आएगी, बड़े फैसले लिए जा सकते हैं, पार्टनरशिप में आज आ रही बाधा दूर हो जाएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ अवरोध मजबूती से सामने आएंगे और सोच भी नहीं सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में आज नौकरी पर जैसे आंच आ जाएगी। अगर आज रिजाइन करने के लिए सोचेंगे तो दो तीन महीना खाली रहेंगे, संभालिएगा आज। गवर्नमेंट सेक्टर अच्छा रहेगा, धन का लाभ होगा, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। सिंह राशि, 4 December 2019, दाम्पत्य जीवन प्रभावित होगा। दाम्पत्य जीवन के लिए कुछ समस्या गंभीरता से आ सकती है। बहुत विचार करके फिर कदम बढ़ाइएगा। दाम्पत्य जीवन आज कुछ गंभीर रूप में भी आ सकता है। लव लाइफ सुधर जाएगा, लव लाइफ में दिक्कत नहीं आएगी, लव लाइफ में कोई समस्या नहीं है। आज आपके लिए बहुत सकारात्मक रहेगा, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में कुछ दिक्कत है, हेल्थ वाइज आज कुछ परेशानी हो सकती है। हेल्थ में कुछ शांत रहने का प्रयास करिएगा, कम बोलिएगा आज। ऊर्जा, आपकी शक्ति आपके साथ रहे। क्या उपाय करना चाहिए? आज का दिन प्रयोग के लिए गौ माता को प्रणाम करके, राहु को ध्यान करके कुछ दूध का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? इधर की उधर लगाना बजाना नहीं है। ऑरेंज कलर शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, पढ़ाई में आज अधूरापन दूर हो जाएगा। शिक्षा में आज ग्रुप स्टडी पे बाहर जा सकते हैं, मित्रों का सानिध्य रहेगा, पर्सनल व्यक्तिगत मैटर सब सॉल्व हो जाएंगे विद्यार्थियों के लिए। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई अवरोध नहीं है, कोई रुकावट नहीं, बिजनेस की स्थिति बहुत सकारात्मक हो जाएगी। व्यापार के लिए आज बहुत शुभ दिन है। प्राइवेट सेक्टर में आज बहुत अनुकूलता मिलेगी, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए बहुत कुछ अनुकूल रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज मुश्किलें आएंगी, बॉस के साथ तू तू मैं में विवाद हो सकता है। कन्या राशि 4 दिसंबर।
थोड़ा सा अपने आप पर सांत्वना देने की कोशिश करिएगा गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए, मतलब अपने आप को ही आप समझाइएगा कि नहीं ठीक है, सब ठीक हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन कन्या राशि वालों के लिए आज उलझन भरा रहेगा, किसी की लगाना बजाना काम कर जाएगा। अनावश्यक छोटी छोटी बात पर आज उलझ जाएंगे पति पत्नी कन्या राशि वाले। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा, लेकिन लव लाइफ के बारे में चर्चा करें तो आज डेट पे जा सकते हैं आप, मेरी तरफ से छूट है, लेकिन ओवर एग्रेसिव ना होइएगा लव लाइफ के मैटर पर। स्वास्थ्य के मामले में आज गर्दन की समस्या कुछ है, नेक प्रॉब्लम, गर्दन यहाँ और सोल्जर्स में प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा सा वर्जिश वगैरह ये सब करिएगा जो हिलाते वगैरह हैं। क्या नहीं करना है आज? कंधा हिलाते हैं। आज किसी महिला के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, <clears throat> दिन अच्छा है, आज खूब मन लगाकर पढ़ेंगे, पढ़ाई में आज उन्नति होगी, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके धन की प्राप्ति होगी, मित्रों का सानिध्य रहेगा, नए स्टार्टअप पर बढ़ सकते हैं, सोच सकते हैं। 4 दिसंबर बुधवार, तुला राशि, प्राइवेट सेक्टर। यहां पर लेन देन आज परेशान करेगा, सोच समझकर फैसला लेना उचित होगा, बहुत विचार करिएगा। तुला राशि, आज का दिन आपके लिए बहुत सकारात्मक है। आज का दिन आपके लिए बहुत सकारात्मक है। तुला राशि वालों के लिए कुछ बड़ी मानसिक स्थिति शुभ होने जा रही है। तुला राशि वालों के लिए आज सब कुछ बहुत पॉजिटिव होगा। लव लाइफ, दाम्पत्य जीवन, बस समझ लीजिएगा कि आप ही के हाथ में। स्वास्थ्य के मामले में आज स्किन की प्रॉब्लम है, कुछ छाती में दिक्कत हो सकती है। तुला राशि 4 दिसंबर बुधवार। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज उल्टे हाथ से एक चुटकी नमक किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? किसी को उधार नहीं देना है। काला रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, मानसिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, पढ़ाई में खूब मन लगेगा। आज शिक्षा क्षेत्र में सकारात्मक ऊर्जा संचारित होगा। शिक्षा क्षेत्र में कुछ विशेष लाभ मिलेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी। बिजनेस के मामले में हर प्रकार से सकारात्मक होगा। बिजनेस में कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए दिक्कतें आ सकती हैं, नौकरी पर आंच आएगी, कोई महिला आज चीट करेगी। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेस है। गवर्नमेंट सेक्टर में कोई दिक्कत नहीं है, हर लिहाज से आज गवर्नमेंट सेक्टर में आप प्रमोशन पाएंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, मधुर रहेगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ बहुत सकारात्मक होगा और दाम्पत्य जीवन बल्कि आज कुछ स्थिति लेन देन को लेकर के पॉजिटिव हो जाएगी। लव लाइफ, यहाँ पर मुश्किलें आ सकती हैं, समझने की कोशिश में कुछ समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। लव लाइफ को बहुत सोच विचार कर कदम बढ़ाना होगा। वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों के लिए मधुमेह अर्थात शुगर ये भी आज फ्लक्चुएट करेगा। वृश्चिक राशि, उपाय क्या करना चाहिए आज? आज के दिन भगवान शिव का ध्यान करिएगा। ओम नमः शिवाय। भगवान शिव का कहीं आसपास मंदिर यदि हो तो एक दिया जलाकर कच्चा दूध चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में नहीं आना है जो आपके लिए परेशानी का कारण बने। सफेद रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, धनुराशि वालों के लिए हर प्रकार से आप पर कुछ आरोप प्रत्यारोप लग सकते हैं। बहुत विचारणीय विषय है कि आप विद्यार्थी हैं तो आप विद्या के अलावा किसी और विषय पर सोच रहे हैं, तो आज दिक्कत में आ सकते हैं, आप पढ़ाई प्रभावित होगी। प्राइवेट सेक्टर बताएंगे, लेकिन व्यापार वालों के लिए बता दें, धनुराशि अगर आपकी है और आप आज 4 December 2019 दिन बुधवार के विषय में जानना चाहते हैं तो ये मान करके चलें कि बिजनेस तो आज प्रभावित होना ही है। कुछ अप्रिय समाचार प्राप्त हो सकते हैं दोपहर 2:30 बजे के बाद।
आज धनु राशि वालों के लिए मानसिक अशांति कारण में आ रहा है। बहुत विचार कर लीजिएगा, फिर कदम बढ़ाइएगा। धनु राशि, कुछ स्थितियां आपके हाथ से आज निकल जाएंगी। धनु राशि, प्राइवेट सेक्टर बॉस के साथ उलझन बढ़ सकती है, धन का लेन देन सावधानी से करिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज प्रमोशन के चांसेस हैं, मनचाहे स्थानांतरण की तरफ बढ़ सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में बताएंगे, लेकिन दाम्पत्य जीवन बता देते हैं। आज धनु राशि वालों के लिए 4 दिसंबर मैरिड लाइफ में दिक्कत दिखाई दे रही है। बात का बतंगड़ बन जाएगा, जबरदस्ती के झगड़े होंगे, बच्चे आज सफ़र कर जाएंगे। लव लाइफ बहुत अच्छा है, लव लाइफ में दिक्कत नहीं आएगी। सावधानी के साथ रिश्ते को आप आगे लेकर जा रहे हैं, जो आपके लिए बहुत सकारात्मक है। स्वास्थ्य की स्थिति आज आंख और बैक की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है। उपाय के तौर पर आज ड्राई फ्रूट्स किसी ज़रूरतमंद को दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, बहुत ज़्यादा खुद को समझदार नहीं समझना है। नीला रंग शुभ है, 72% का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, दिनांक 4 दिसंबर, दिन बुधवार। मन बहुत प्रसन्न रहेगा आज, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, बाहर जाकर के भी शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। बिजनेस आज प्रभावित होगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पार्टनरशिप टूट सकती है। मकर राशि, प्राइवेट सेक्टर के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। मकर राशि, आज का दिन आपके लिए कोई बहुत बड़ी सौगात लेकर आ सकता है। दाम्पत्य जीवन के बारे में बताएंगे, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में आज नौकरी में प्रमोशन के चांसेस होंगे। हो सकता है कि कुछ आप पर आज बहुत सकारात्मक हो जाए और दाम्पत्य जीवन सुधर जाएगा। आज दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। पुरानी समस्याओं को आज मिल बैठ करके हल निकाल लेंगे। लव लाइफ प्रभावित हो रहा है, किसी दूसरे के कहने में आकर के आप अपने रिश्ते पर कुछ आक्षेप लगा सकते हैं। बहुत विचार करके निर्णय लीजिएगा लव लाइफ में। शादी की चर्चा टाल दीजिए, समय ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज स्किन की दिक्कत है, सांसों की दिक्कत हो सकती है। सर्दी जुकाम 10 वर्ष तक के बच्चों को आज अगर उनकी मकर राशि है तो सावधान रखना है। उपाय क्या करना है आज? आज माँ दुर्गा का ध्यान करना है, माँ दुर्गा के समक्ष एक दिया जलाइएगा। क्या नहीं करना है आज? आज ब्लैक कलर अवॉइड करना है, नहीं पहनना है। हरा रंग शुभ है, 66% का भाग्य आपके साथ है।
kumb राशि, 4 दिसंबर बुधवार। कुछ मेजर प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ अचानक से दिक्कत आ सकती है। kumb राशि वालों को आज पढ़ाई प्रभावित होती दिखाई दे रही है। kumb राशि, कुछ सकारात्मक सोच विकसित करिएगा, समस्याएं दूर हो जाएंगी। व्यापार प्रभावित होगा, धन लेकिन दोपहर के बाद आएगा। प्राइवेट सेक्टर में प्रमोट होंगे, बॉस चेंज होगा। गवर्नमेंट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा आज, जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में कोई तीसरा लड़ा रहा है, इसको महसूस करिए। लव लाइफ, शादी की बात पहुंच जाएगी परिजनों तक। स्वास्थ्य के मामले में आज गर्दन में समस्या तो है ही, स्किन और बुखार की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? चावल कच्चा लेकर के किसी जरूरतमंद को आज दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? kumb राशि वालों को लंबी यात्रा नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। 4 दिसंबर अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी करेंगे आज। शिक्षा में आई बाधा दूर होगी। शिक्षा क्षेत्र में प्रमोट हो सकते हैं आज, टीचर्स प्रसन्न रहेंगे। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पैसा कहीं फंस सकता है, लोन आज रिजेक्ट हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ स्थितियां मजबूत होने से रह जाएंगी। कैसे? जल्दीबाजी की वजह से। बुधवार 4 दिसंबर गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोट हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में कुछ सुधार होगा, दोस्त मददगार साबित होंगे, रिश्ता मधुर रहेगा। लव लाइफ दिक्कत है, लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है आज। लव लाइफ में थोड़ा सा मक्खनबाजी का तड़का लगाना पड़ेगा, जिसकी भी मीन राशि है याद रख ले, सुधरेगा रिश्ता, फिर ठीक ही हो जाएगा। दोपहर के बाद सब अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज थोड़ा सा नाभि के नीचे पेन हो सकता है। महिलाओं को खास तौर पर जो प्रेग्नेंट स्त्रियां हैं उनको बहुत सावधान रहना है। क्या करना चाहिए आपको उपाय के तौर पर? आटा और चीनी मिक्स करके किसी कागज में रखकर और किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरे के घर का भोजन नहीं करना है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं अब आज के भाग्याक्षर की।
मेष माँ अक्षर वृषभ टा, मिथुन धा अक्षर कर्क आ, सिंह छोटा उ अक्षर कन्या घ, तुला ऋषि वाला री अक्षर वृश्चिक छ, धनु था अक्षर मकर छोटा उ, kumb सा अक्षर मीन ख। ये आपका अपना शुभ भाग्याक्षर है। बढ़ेंगे आगे, इंतजार कर रहा आपका सक्सेस की। एक सिक्का सर से तीन बार उल्टा वार लें और उसे किसी पौधे के नीचे रख दें। कोई भी सिक्का, एक रुपए का, दो रुपए का, ऐसे ही, बस इतना सा करना है। शुभकामनाएं देता हूं। आज ज्योतिष जरा हटके में सपनों के बारे में हम बताएंगे, कुछ सपनों से संबंधित जानकारियां देंगे और बस चलते हैं। कार्यक्रम आपको पसंद आता हो तो कुछ कमेंट्स भी कर दिया करिए, शेयर तो करते ही होंगे आप लोग। बाईस से सत्ताईस, बाईस से छब्बीस दिसंबर सूर्य ग्रहण का एक अनुष्ठान का आयोजन कर रहे हैं, सम्मिलित हो सकते हैं आप। पूरी जानकारी के लिए सूर्य ग्रहण अनुष्ठान लिख करके दिए गए किसी भी नंबर पर जो स्क्रीन पे चल रहा है, इस कार्यक्रम के दौरान जो चल रहा है, सिर्फ तीन नंबर हमारे हैं स्क्रीन पे चलते हैं, बाकी कोई नंबर हमारा नहीं है। इन्हीं तीन नंबर पे जो भी बातचीत होगी हम उसके उत्तरदायी हैं, बाकी आप फंसते हैं तो आप जाने। तो सूर्य ग्रहण अनुष्ठान लिख के आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा, आपके पास पूरी जानकारी पहुंच जाएगी। किससे सम्मिलित होना चाहिए? जो विदेश में रह रहे हैं, जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, उन्हें जरूर सम्मिलित होना चाहिए। बाकी अगर आपके पिता नहीं है तो भी आप सम्मिलित जरूर होइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद और खूब सारा आशीर्वाद, प्यार। Have a nice day, take care, Shri Radhe.
एक महा अनुष्ठान का आयोजन सूर्य ग्रहण जैसे दिव्य समय पर आपके गाजियाबाद में हम करने जा रहे हैं, जिसके लिए हम आप लोगों को आमंत्रित करते हैं वर्चुअली। अब ये वर्चुअली आमंत्रण क्या है? जी हाँ, आपको सशरीर आने की आवश्यकता नहीं है। आप YouTube के माध्यम से और टेलीफोनिक संकल्प के माध्यम से इस महाअनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। आपकी कुंडली के सूर्य को हर प्रकार से बैलेंस करने के लिए, खास तौर पे पढ़ने वाले बच्चों के लिए या जो सेलिब्रिटीज हैं, जो एक्टर हैं, एक्ट्रेसेस हैं, डांसर्स हैं, सिंगर्स, जो पब्लिक डोमेन में आने वाले हैं, जिनके लिए सूर्य प्राण होता है, उसे बैलेंस करने के लिए हमारे इस कार्यक्रम में आप सम्मिलित होइए, जरूर सम्मिलित होइए। प्रार्थना है, आप देखेंगे कुछ न कुछ बदलाव हम ला के रहेंगे। 22 से 26 दिसंबर, समय कम है, दिए गए नंबर पर आप कॉल करें, व्हाट्सएप करें, मैसेज करें। Thank you so much, नमस्कार।